जी अस्सलाम वालेकुम, welcome To Pakistan stocknetis। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। चलते हैं जी और देखते हैं कि आज मार्केट ने हमारे साथ क्या किया और कल हम मार्केट के साथ क्या करेंगे। So let's move forward. आज जो है जी माशाल्लाह जो है वो मार्केट ने 800 पॉइंट्स डाले हैं, तो सारे लोग ही खुश होंगे यकीनन। तो फिर तो आज कोई इसमें से कोई कीड़े निकालने वाली ज़रूरत नहीं है। देखिए मार्केट ने 800 पॉइंट्स डाले हैं, आपने क्या करना है, सेलिंग करनी है, ठीक है, बाय का वक्त ख़त्म। देखिए ये एक स्ट्रेटजी होती है। अक्सर दोस्त अब आप पूछते हैं जी कौन सा शेयर खरीदें, कौन सा शेयर खरीदें। जब हम उनको शेयर बताते हैं तो उनकी जहन में होता है जी ये शेयर चलता नहीं है, जी ये शेयर स्लो है। देखिए कोशिश कीजिए कि शेयर जो है वो आपकी रूटीन या आपकी तबीयत के मुताबिक होना चाहिए। <clears throat> हर शेयर जो है वो हर बंदे के लिए नहीं होता। Let move forward. All share की बात करें तो 470 पॉइंट्स का इजाफा बहुत ज़बरदस्त इजाफा है। KSE 100 में 800 पॉइंट का मुझे आ, समझ लीजिए कि इतना ज़्यादा पॉजिटिविटी कह लें जी आप, इससे कोई अच्छा लफ्ज़ फिलहाल मेरे ज़हन में नहीं आ रहा, या इम्पैक्ट कर लें। 806 पॉइंट का इतना इम्पैक्ट नहीं है सर जितना ऑल शेयर के 500 पॉइंट्स का होगा। ये इंशाल्लाह जब समरी पे जाएंगे तो फिर इसको डिस्कस करेंगे। KMI 30 की बात करें तो आए हाय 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 हाय, आज तो मार्केट ने वो क्या कहते हैं तबाहियां नहीं मचा दी। साढ़े सोलह सौ पॉइंट्स का इजाफा है KMI 30 में। तो ठीक है, अभी इंजॉय करें। जिन लोगों ने खरीद रखे हैं वो बेचिए और बाकी सुकून फरमाइए। और जिन्होंने पहले नहीं खरीदा जब मार्केट डाउन पे थी और अब मार्केट चूंकि तकरीबन 1000 पॉइंट जो है वो प्लस में चली गई है, वो अब भी ना खरीदिएगा। अब ये मेरी उनको एडवाइस है, stay away from the market. आगे चलते हैं जी और देखते हैं सर्किट ब्रेकर क्या कहता है। देखिए मैं अक्सर एक बात कहा करता हूं कि चढ़ती हुई मार्केट में बेचना और गिरती हुई मार्केट में खरीदना, सर ये किसी किसी का काम होता है, हर बंदे का काम नहीं है। आगे चलते हैं जी, अपर कैप की बात करें तो तो कैपको, वाह जी वाह, नेटसोल, पाकजिन पावर, जबरदस्त। क्या चाहिए आपको? मैं कितने दिनों से आपसे ये गुजारिश कर रहा था कि सर पावर सेक्टर में से कुछ नहीं निकला, मार्केट में से बहुत कुछ निकला है, पावर सेक्टर देख लें, जेड़ा मर्जी चुक लो।
और आप यकीन कीजिए कि बहुत सारे लोगों के मुझे मैसेजेस आए, जी पावर सेक्टर तो चल ही नहीं रहा जी। यार अब चला ना, अब खरीदिएगा। <laughs> अब जब वो सात सात आठ आठ परसेंट चीजें साढ़े सात सात परसेंट ऊपर चली गई हैं, अब खरीदिएगा। फिर दो दिन के बाद जब मार्केट में से पॉइंट निकलेंगे और इन पे इन इन शेयर्स में से भी पैसे निकलेंगे, तो फिर आप कहेंगे जी वो कैपको खरीद रखा है जी बत्तीस रुपए पर, बताइए उसका क्या हल है। उसका फिर सर कोई हल नहीं है। <laughs> फिर सुकून फरमाइए और सो जाइए। आगे चलते हैं जी। लोअर कैप की बात करें तो कुछ नहीं है यार, आज मार्केट अच्छी है, क्या जरूरत है लोअर कैप को डिस्कस करने की। आगे चलें और ग्राफिकल व्यू देखते हैं कि वो क्या कहता है। <clears throat> कल यार माजरत, कल वीडियो अपलोड नहीं हो सकी। कल असल में कुछ मसरूफियत इस किस्म की बन गई कि टाइम नहीं लग सका, तो इसलिए वीडियो अपलोड नहीं हो सकी। टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है वो स्टिल लीड किए हुए है, केमिकल सेक्टर दूसरे नंबर पर, बहुत अच्छी बात है। और टेक्सटाइल वीविंग सबसे लास्ट पे, और कंपोजिट जो है वो मुझे कहीं नजर नहीं आ रहा। अगर कोई चीज इतनी अपवर्ड मूवमेंट में भी नजर नहीं आ रही तो बेहतर यही है कि वो नजर ना ही आए। टॉप टेन सिंबल्स की बात करें, जीजीएल में पंद्रह मिलियन का वॉल्यूम, टीपीएल प्रॉपर्टीज है, वेव्स, वेव्स में लगा टेन मिलियन प्लस का वॉल्यूम, पेल हमें कहीं नजर नहीं आ रहा, ये इंशाल्लाह आगे जाएंगे तो फिर डिस्कस करेंगे। मैपल लीफ है, टीआरजी, वेरी गुड, सब अच्छा है। आगे चलें जी और बात करते हैं समरी पे। देखिए समरी जो है इसमें एक सौ पांच कंपनीज नीचे, दो सौ चालीस ऊपर। ये एक आ, अच्छा खासा आपको नजर आ रहा होगा डिफरेंस एडवांस और डिक्लाइन के अंदर। लेकिन मार्केट के अंदर आ, इतनी अच्छी मूवमेंट के बावजूद एक सौ पांच कंपनीज को नीचे रहना नहीं चाहिए। अब ये मैं इसमें कीड़े नहीं डाल रहा, लेकिन कुछ चीजें होती हैं जो वो जिसको वो यूं कीजिए कि जिस वक्त वो अदालत में केस लगा होता है ना, तो वो वकील जब बात कर रहे होते हैं तो फिर वो कहते हैं जी, वो कहते हैं जज को पॉइंट To बी नोटेड। तो बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जो कि जज भी तो सुन ही रहा होता ना, लेकिन वो उसको थोड़ा सा हाईलाइट करते हैं कि जी ये पॉइंट बड़ा कंसीडरेबल है जी, इसको आप जरा गौर से देखिए, तो आप भी जरा गौर से देखिए। दूसरी एक बात आप सर हमेशा याद रखिए कि मैं अक्सर अपने क्लाइंट से भी कहा करता हूं कि यार शेयर्स का अच्छा लेवल और खालिस दूध ये नहीं कभी किसी को मिला। <laughs> ठीक है ना। इसलिए अच्छा लेवल कौन सा होता है? अच्छा लेवल वो होता है जो आपकी कैलकुलेशन के मुताबिक आ जाए, आप उसको रीवैल्यूएट कर लें और एंजॉय कीजिए।
ऑटोमोबाइल असेंबलर्स की बात करें तो आय हाय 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 हाय, साजगार भी बेहतर हो गया। होंडा एटलस कार सीधा ही दस रुपए का इजाफा, पाक सुजुकी दस रुपए का इजाफा। बहरहाल पाक सुजुकी के हम खरीदार नहीं थे, ये मैं आपको बता दूं, ये हमारे पोर्टफोलियो में नहीं था और मैंने इसको कभी रिकमेंड भी नहीं किया। इसका ये कतन मतलब नहीं है कि शेयर अच्छा नहीं है, भागता बहुत अच्छा है। होंडा एटलस कार ग्यारह रुपए, हिनो में उन्नीस रुपए, वो दोनों भाई गंधारे एग्जैक्टली ये सर मूव करते हैं, चाहे मार्केट ऊपर की तरफ हो तो ऊपर को मूव करते हैं, नीचे की तरफ हो तो नीचे को लीड करते हैं। अब देखना यह है कि आपके पास क्या है। अब देखिए मार्केट की उस सूरत हाल में अब आपने क्या करना है, दैट्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपने सेलिंग फरमानी है, करनी नहीं है, जरूर फरमाइएगा। केबल्स की बात करें तो पहल में इजाफा हुआ एक रुपए का और वेव्स के अंदर एक रुपए सैंतीस पैसे का। मेरा ख्याल है ये एक रुपए सैंतीस पैसे को आप अपर लॉक ही कंसिडर करें। वो आज काफी लोग जो थे वो इस पे वो बातचीत कर रहे थे जी कि कोई वेव्स को कोई ऑर्डर शॉर्डर मिला। यार ऑर्डर जब गया था उस वक्त भी आप सबको पता था <laughs> उस वक्त आपने गौर नहीं किया। आप तो ऑर्डर मिल गया ना, आज तो उन्होंने बता दिया ना कि जी हमें वो ऑर्डर कंफर्म हो गया को, कोका कोला की तरफ से। ये सर जी बातें बड़ी पुरानी हैं, आपको काफी अरसे से आपको याद होगा कि बहरहाल चले, अब वो जब वो बात गुजर गई तो दोबारा बार बार करना वैसे मुनासिब नहीं लगता। लेट्स टेक इट एंजॉय यार, जैसे भी आपको है आप देखिए इसमें से आपने क्या लेना है। आगे चलें जी, सीमेंट सेक्टर आज बहुत अच्छा चला और मार्केट की अपवर्ड मूवमेंट जो है इसमें इसका बहुत अच्छा किरदार है। आ, लेकिन टू बी ऑनेस्ट हमारे पास इसकी जो बाइंग है वो पुरानी पड़ी हुई है, हमने कोई ख़ास नई बाइंग नहीं की, तो जिन जिन्होंने की है वो ज़रूर इससे फ़ायदा उठाइए। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी मूवमेंट है। अटक सीमेंट आठ रुपये, बेस्ट वे में आठ रुपये पड़े हैं, बहुत अच्छे पड़े हैं। चिराट डीजी खान में, अब देखें डीजी खान ने सीधे चार रुपये, बहुत अच्छा शेयर है। अब मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं जिनके पास डीजी डीजी खान जो है वो थोड़ा पुराना पड़ा हुआ है, वो पूछ रहे थे पिछले दिनों के जिसका क्या किया जाए। मैंने कहा यार अच्छा शेयर अगर आपने बुरे वक्त पर भी खरीद लिया है तो वो अच्छा ही होता है, और बुरा शेयर आपने अच्छे वक्त में भी खरीद लिया है तो वो वो बुरा ही। ये हमेशा याद रखें आप। इसलिए शेयर जो है ना उसको उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। शेयर बोलते हैं, सुनिए इनकी बात, मार्केट भी बोलती है। बाज़ औक़ात तो शोर मचाती है, लेकिन हमें वो समझ में नहीं आता कि मार्केट क्या कहना चाह रही है। अब ठीक है, काफी सारी बातें होंगी जी कि वो ये फैक्टर था, वो फैक्टर था, फैक्टर फुक्टर होते हैं सर, इंडिकेटर्स भी होते हैं, लेकिन मार्केट के अंदर कुछ, मार्केट के कुछ अपने डायनामिक्स भी होते हैं। इंडिकेटर्स को भी देखिए, न्यूज को भी देखिए, लेकिन मार्केट के डायनामिक्स को मत भूलिए। आगे चलते हैं। पावर सीमेंट को जरा देख लें, पच्चीस पैसे का कोई खास इजाफा नहीं है, लेकिन चलें फिर भी ठीक है। पाइनियर बहुत अच्छा इजाफा है। लकी सीमेंट में छत्तीस रुपए का बेहतरीन इजाफा है। कोहाट सीमेंट में छह रुपए का इजाफा, वेरी गुड। केमिकल सेक्टर की बात करें तो सूरत हाल, हालांकि केमिकल सेक्टर जो है ये दूसरे नंबर पर आया है जब हमने ग्राफिकल व्यू को देखा था, तो उसकी क्या रीज़न है? उसकी रीज़न ये जीजीएल का वॉल्यूम है, लेकिन वो नीचे की तरफ है। खैर कोई बात नहीं, ज़रा इसको दोबारा देख लेते हैं कि ये क्या कह रहा है, कुछ सुनने की कोशिश करते हैं। बर्जर के अंदर दो रुपये चौवालीस पैसे का इजाफा, ठीक है यार। बाइफो के अंदर दो रुपये इकतीस पैसे का इजाफा, वेरी गुड। बॉक्सलिन में आज नहीं लगा अपर कैप है। डेस्कॉन के अंदर एक रुपये पच्चीस पैसे, बहुत अच्छा इजाफा है। आ, चलने वाले शेयर चले हैं, एंग्रो पॉलीमर एंड केमिकल्स में कोई खास नहीं है, लेकिन बहरहाल चलने वाले जिनको चलना चाहिए था वो चले हैं। छोटा निमर अट्ठासठ पैसे है। आगे चलें जी और म्यूचुअल फंड को छोड़ दें यार। म्यूचुअल फंड के हवाले से ना अब काफ़ी ज़्यादा आपकी तरफ से फीडबैक आ रहा है, इसको सोचेंगे यार क्या करना है ज़रा थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या है यार, आप आप लोग कह रहे होंगे यार ये रोज़ ही कहते हैं जी थोड़ा सा थोड़ा सा, इनके मामला तो ठीक नहीं होते यार। ये बिजनेस ऐसे ही चलता है वक्त के साथ साथ। अच्छा आप ये कर लें, बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में होती हैं जिनको स्टेप बाय स्टेप करना होता है, फिर दरमियान में कुछ ना कुछ ऐसा ऐसे मामला तो आ जाते हैं कि जिसकी वजह से कुछ चीज़ें जो है वो फिर बैक पे चली जाती हैं। तो कोई बात नहीं इंशाल्लाह, लेकिन वो हमारी लिस्ट में ज़रूर है। बैंक्स, बैंक्स आज उस हवाले से नहीं चले जितना कि मार्केट के अंदर इंडेक्स मूव हुआ। अब देखिए बहुत सारे जो आपके सेक्टर्स हैं वो बहुत अच्छा, मतलब सीमेंट सेक्टर आज बहुत अच्छा चला है, बहुत अच्छा चला है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। आपका ऑटोमोबाइल सेक्टर बहुत अच्छा चला है। अब ऑटोमोबाइल सेक्टर के हवाले से मैंने दो दिन पहले एक बात भी कही थी, अगर वो किसी ने नहीं सुनी तो वो फिर दो दिन पहले की वीडियो सुने। अब अब हर बात बार बार तो नहीं ना करनी चाहिए, इस तरह वो उन लोगों को भी पता चल जाती है जिनको नहीं पता चलनी चाहिए। <laughs> नहीं यार नहीं, मजाक कर रहा हूँ, ऐसी कोई बात नहीं। इंजीनियरिंग सेक्टर की बात करें तो ये भी अच्छा चला आज। आगा स्टील, आयशा स्टील, अमरेली, वेरी गुड। अब देखिए अमरेली अगर दोबारा पचास पे जाए तो बेच दीजिएगा। अब ये मेरी एक अपनी कैलकुलेशन है और मैं आपको ये खुला बता रहा हूँ। अब कल को अगर फर्ज करें पचास तोड़ के ये साठ पे चला जाता है तो मुझे टेक्स्ट नहीं करना कि जी आपने कहा था हमने बेच दिया। सर मेरे कहने पर ना बेचे, मैंने सिर्फ एक बात कही है, मेरी कैलकुलेशन वो मैंने आपसे शेयर कर दी है। आगे चलें, डीएसएल में भी अच्छा इजाफा है, इंटरनेशनल इंडस्ट्रीज भी ठीक है, इत्तफाक में सिर्फ तीस पैसे का इजाफा है, कोई खास नहीं है। लेकिन सीमेंट सेक्टर, स्टील सेक्टर दोनों बहन भाई हैं, साथ साथ चलते हैं। जिस तरह छोटा गंधारा और बड़ा गंधारा जो है ये लीड करते हैं आपके ऑटोमोबाइल सेक्टर को। आगे चलें, फर्टिलाइजर सेक्टर ठीक है यार, फर्टिलाइजर सेक्टर में जब मौका मिले काम किया करें। इसकी मैं तो कहता हूँ इसकी कैलकुलेशन जो है ना वो कोई इतनी खास ना किया करें। नीचे चले जाए शेयर बाय कर लिया, ऊपर चला गया बेच दिया, और क्या चाहिए इससे अच्छी टिप और क्या दूं आपको। फूड की बात करें तो अल-शहीर में छत्तीस पैसे का इजाफा है, फौजी फूड में पाँच पैसे का। अब ये देखिए ना, फौजी फूड के हवाले से आ, हमने ये गुजारिश की थी कि साढ़े बारह की हमारी कैलकुलेशन है वो टूटेगी तो फिर देखेंगे, वो टूट गई। अब इसको रिकैलकुलेट कर रहे हैं और अभी तक मैंने इसकी नई बाइंग जो है वो अपने क्लाइंट्स को सजेस्ट मेरा ख्याल है शायद अभी नहीं की। एक आ, कल कल देखेंगे इसको कि क्या करना है। नेशनल फूड में दो दो रुपये तिरासी पैसे सत्तासी पैसे का इजाफा है। अब देखिए नेशनल फूड जो है वो काफी अरसे से नहीं चल रहा। अब ये जरा थोड़ी सी बात सुनिएगा। देखिए जो बस खड़ी होती है ना उसमें जाके बैठ जाया करें, और अगर फर्ज करें कि पहली बस के अंदर सीट ना मिले तो दूसरी में जाके बैठ जाया करें, फिर उसमें टाइम तो लगता है ना। जब चीजें अच्छे लेवल पर आप खरीदना चाहते हैं तो फिर टाइम तो लगता है। स्टॉक मार्केट के अंदर अपनी कैलकुलेशंस को ईयरली बेसिस पर किया करें। आज जरा इस पे दो मिनट सुन लें मेरी बात। स्टॉक मार्केट में काम करना है, कैलकुलेशन ईयरली बेसिस पे हो। नंबर दो, स्टॉक मार्केट का लॉस एंड प्रॉफिट अगर आपने कैलकुलेट करना है परसेंटेज में करना है, कभी भी उसको रुपयों में और पैसों में कैलकुलेट नहीं करना, नहीं तो कभी भी आप स्टॉक मार्केट में से कमा नहीं पाएंगे। फर्ज कीजिए इसकी रीजन क्या है, इसकी रीजन ये है कि आपने मार्केट के अंदर एक शेयर खरीदा, फर्ज कीजिए आपने उसके अंदर एक मिलियन की बाइंग कर ली, एक शेयर के अंदर दस लाख रुपया लगा दिया। अब दस लाख रुपया जब आप उसके अंदर आपने लगाया और वो शेयर जो है सर वो तो अगर फर्ज करें पचास पैसे भी ऊपर जाता है और वो शेयर भी हो फर्ज करें पचास रुपए का और पचास पैसे ऊपर जाए तो वो तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट शो करवाएगा, तो आप तो बेचने भी आ जाएंगे। नहीं, इसी तरह से अगर उसमें से एक रुपया निकल जाता है तो आपको तो <laughs> लगेगा कि जैसे जैसे पोर्टफोलियो जो है वो उलट गया है सारा। इसलिए अपने आप को ये एक टाइप ट्रेडिंग साइकोलॉजी का एक बहुत अहम पॉइंट है जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि जिस वक्त आप उसको परसेंटेज में देखेंगे ना, मिसाल के तौर पर सौ रुपए का शेयर था, एक रुपया निकल गया उसमें से, ठीक है। अब चाहे आपने उसकी बाइंग जो है वो दस लाख की कर रखी है, आप कहेंगे यार एक परसेंट का लॉस है, डजेंट मैटर। लेकिन अगर आप उसको वैसे देखेंगे रुपयों के अंदर तो सर फिर तो आपके लिए, आप तो दूसरे दिन ही पोजीशन काटने पे आ जाएंगे कि यार लॉस बड़ा हो गया। इसी तरह से जिस वक्त उसके अंदर एक रुपए का प्रॉफिट होगा तो भी प्रॉफिट आपको बहुत ज्यादा नजर आएगा, आप कहेंगे यार पोजीशन काटो बहुत है प्रॉफिट, लेकिन हकीकत में प्रॉफिट कितना होगा वो एक परसेंट। इसलिए अपने आप को हमेशा परसेंटेज में कैलकुलेट कीजिए, यकीन कीजिए आपके बहुत सारे मसले मसाइल स्टॉक मार्केट के हल हो जाएंगे। आगे चलते हैं, आज की टिप यही है आपकी। वाजिबा गिलास पे तो हम भाई काम ही नहीं कर रहे आजकल। इंश्योरेंस में भी सूरत हाल बस ठीक ही है। इन्वेस्टमेंट बैंक्स एफ एन ई एल वहीं खड़ा रहा, जब मार्केट नीचे गई तब भी नहीं हिला, <laughs> मार्केट ऊपर गई है तब भी नहीं हिला। हम्म, बाकी एस्कॉर्ट जो है इसमें तैंतालीस पैसे पड़े, बहुत अच्छे पड़े हैं, वेरी गुड। लीजिंग को छोड़ दें, लेदर, लेदर का मैंने ये सर्विस इंडस्ट्रीज का पहले भी पाँच सौ रुपये का कहा था कि अगर आपको उसमें से प्रॉफिट श्रॉफिट मिलता है तो इधर उधर होने की तैयारी फरमाइए। आगे चलते हैं जी, मिसलेनियस मैक पैक में से निकले हैं चौदह पैसे और इकॉप एक रुपये बहत्तर पैसे ऊपर है, वेरी गुड। शिफा हॉस्पिटल में चौदह रुपए का इजाफा, ओए होए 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 होए। एंजॉय करें भाई जिसके पास है। सिद्दीक टिन प्लेट में बीस पैसे का इजाफा है टीपीएल के अंदर। अब देखिए ये मैं समरी देख रहा हूँ ना तो बहुत सारी चीजें मुझे बड़ी ड्रामेटिकली मूवमेंट उनके अंदर है। मसलन ये जो अभी हमने बात की शिफा की पंद्रह रुपए यार। अच्छा मैं अक्सर आपको कहा करता हूँ ना कि कुछ शेयर्स ऐसे हैं जिसमें मैंने कभी भी ट्रेड किया मुझे लॉस नहीं हुआ, शिफा उनमें से एक है। <laughs> कभी लॉस नहीं हुआ मुझे, यकीन कीजिए। हाँ पोजीशन कभी कभी थोड़ी बहुत फंस जाती है, लेकिन वो फंसती ऐसे लेवल पर है कि मुझे टेंशन नहीं होती कि यार वो पोजीशन फंस गई है पता नहीं क्या होगा। फंसने का मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर कोई बहुत ज्यादा मैं अपर अप, अप जाके बाइंग की होती है, अप बाइंग वाले तो हम हैं ही नहीं, पुरसुकून तरीके से खरीद लेते हैं। कभी थोड़ा सा टाइम जरूर लग जाता है, लेकिन सर इसमें से मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कभी लॉस नहीं हुआ। वैसे आजकल ये मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, ये भी मैं आपको बताता चलूं, मेरे दोस्तों के पोर्टफोलियो में है, मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है। आजकल जरा मेरा पोर्टफोलियो छोटा हुआ हुआ है, कोई पैसे इधर उधर हो गए थे। आ, आगे चलें जी, ऑयल एंड गैस, आहा हा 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 हा, तीन रुपये बत्तीस पैसे, तीन रुपये छियासी छियासी पैसे। अयाशी फरमाए भी जिन्होंने खरीदे हैं। <laughs> अब याद कीजिए मैं पिछले दिनों से क्या कह रहा था आपको कि लंबी बाइंग फरमाइए, जिन्होंने करनी है थोड़ी थोड़ी सी बाइंग शुरू कर दें। आगे चलें जी, oil and gas marketing companies की बात करें तो शेल में दो रुपये ढाई रुपये का इजाफा है। S N G P S S G C भी ठीक है, पी एस ओ में भी ठीक इजाफा रहा। देखिए हैस्कोल के हवाले से बातें हो रही हैं कि शायद ये डिफॉल्टर में से निकल गया है, फिलहाल मुझे तो नजर नहीं आ रहा। चलें जब कोई न्यूज आएगी तो देखेंगे। पेपर एंड बोर्ड में बड़ा अच्छा इजाफा है यार। सेंचुरी बोर्ड में सीधे ही पांच रुपये तिरासी पैसे का इजाफा। वाह, आज तो चला फार्मास्यूटिकल, बहुत अच्छा चला यार है। आईबीएल हेल्थ केयर में पड़े सीधे तीन रुपए। ओए होए होए होए। एजीपी में भी ठीक है। अच्छा अब ये देखिए, मैं ये जो इस किस्म की छोटी मोटी सी बातें करता हूँ ना यार, जिस वक्त स्पेस हो ना उस वक्त सुकून से बाइंग करके बैठ जाया करें। अब वक्त बाइंग करने का नहीं है। हाँ अभी बहुत सारी चीजें हैं जिनमें जिनमें बाइंग की जा सकती है, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो बाइंग लेवल से अब निकल गई हैं। अब फर्ज कीजिए, मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं आपको, एजीपी है, सौ रुपए पे था, आपने नहीं खरीदा, अब वो एक सौ पांच पे चला गया, तो पांच परसेंट प्रॉफिट तो आपने ऑलरेडी गोल कर दिया ना अपना। अब सुकून करिए कीजिए। हमेशा याद रखिए मार्केट में हर वक्त बाइंग अपॉर्चुनिटीज मौजूद होती हैं, उनको अवेल करना चाहिए। सारा पैसा कभी भी मार्केट में झोंकना नहीं चाहिए। आगे चलें, पावर जनरेशन की बात करें तो आज तो मौजें लगी हुई हैं। हब पावर चला दो रुपये सत्रह पैसे, के इलेक्ट्रिक में कोई खास नहीं है, चलें ठीक है। कैपको दो रुपये बारह पैसे। अब देखें हबको के दो रुपए का इम्पैक्ट और कैपको के दो रुपए का, सर कैपको तो फिर हबको से आधी से भी कम प्राइस पे है, तो उसमें अगर दो रुपए का इजाफा है तो अगर आप इसको उसमें कैलकुलेट करें तो ये तो फिर कुछ साढ़े चार पांच रुपए बनते हैं। हम तो एंजॉय करेंगे <laughs> क्योंकि हमारे पास तो कैपको है, हमारे पास कैपको भी है, हमारे पास ये बड़े शेयर हैं जी पावर सेक्टर के। बहरहाल वेरी गुड यार। निशात पावर में भी चले पचास पैसे पड़ गए, सैफ पावर में भी पचपन पैसे पड़े, लाल पीर, कैपको, निशात पावर, निशात चूनिया कहाँ खड़ा यार, पच्चीस पैसे का इजाफा, चलो ठीक है। रिफाइनरीज बाइको चला गया वापस सात रुपये पच्चीस पैसे पे, चलो ठीक है। आ, शुगर को छोड़ दें यार, नहीं टाइम मिल सका, माजरत। टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करें, पीटीसीएल ने नौ रुपये पैंतीस पैसे पे है, नेटसोल ने अपर कैप हुआ, हम नेटवर्क सात रुपये पे खड़ा है, अवेंसियोन सात रुपये छियासठ पैसे का बड़ा अच्छा इजाफा है इसमें।
पाक डाटा कॉम में भी इजाफा अच्छा है। ठीक है यार, सारी सूरत हाल अब किसको क्या कहें। टेक्सटाइल कंपोजिट वेरी गुड। देखिए आज मैं ज्यादा शेयर्स के ऊपर इसलिए बात नहीं करता कि अब तो मार्केट चल गई, हजार पॉइंट उसमें डल गए, मार्केट ऊपर आ गई, तो अब क्या फायदा। बात तो उस वक्त होती है ना जिस वक्त चीजें नीचे जा रही हों। हम्म, बस यार आगे चलते हैं और बात करते हैं आज की कैंडल की। देखिए आज की कैंडल बहुत अच्छी कैंडल है, वंडरफुल कैंडल है। आ, पिछली दोनों कैंडल्स को खा गई है। आ, इसका मतलब ये है कि सूरत हाल बेहतर है। हमारी मेरी जाती तौर पर तो ये ख्वाहिश थी कि मार्केट जो है वो बयालीस हजार दो सौ, सॉरी, पैंतालीस हजार दो सौ पचास तक जाए, जो कि मार्केट नहीं गई। तो ठीक है। अब ये देखिए जिंदगी में ना हमेशा, अब मैं ये आज आपको ना एक, एक और बात बताने लगा हूं, इसके ऊपर जरा गौर कीजिएगा। पहले तो जरा कंपनी की मशहूरी सुने ना। अगर आप हमारे साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर व्हाट्सएप फरमाइए और हमारे साथ काम कीजिए। हमारी जो सर्विस है वो दो किस्म की है, इनहेंस्ड भी है, आ, उसकी फीस पाँच हज़ार है, और बेसिक सर्विस भी है जिसकी फीस दो हज़ार है। लेकिन अगर आपका पोर्टफोलियो पाँच लाख या उससे कम है, कम अज कम की बात हो रही है, वैसे तो हम रिकमेंड करते हैं दस लाख को, दस ही रखें यार, पाँच रहने दें। अगर आपका पोर्टफोलियो दस लाख या इससे कम है, दस लाख तक ठीक है, दस लाख से कम है, फर्ज करें सात लाख, आठ लाख, नौ लाख है, तो आप इनहेंस सर्विस ना लीजिएगा, वो आपके लिए मुनासिब नहीं रहेगी, आपको महंगी पड़ेगी, आपके लिए बेसिक सर्विस बेहतर रहेगी। लेकिन अगर आपका पोर्टफोलियो दस लाख या इससे ऊपर का है, मिलियन प्लस का है या मिलियन है, तो फिर आप इनहेंस सर्विस अगर लेना चाहते हैं तो लें, नहीं तो वैसे तो हमारे बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं जिनके माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े पोर्टफोलियो है, लेकिन वो बेसिक सर्विस ले रहे हैं आपके, वो आपकी मर्जी है। आगे चलते हैं जी, और कैंडल की हम बात कर रहे थे, वो कैंडल किधर चलेगी यार, एक मिनट यार, कैंडल गुम हो गई है, मुझे जरा दोबारा खोलने दें। इधर तो नहीं चली गई यार, नहीं। देखिए कैंडल जो है ना बहुत अच्छी है, कैंडल के अंदर हमें आज जान भी नजर आ रही है, वॉल्यूम शॉल्यूम भी ठीक है। अब इसको खुदा ना खास्ता ट्रैप ना कह दीजिएगा, ठीक है ना, ट्रैप श्रैप कोई नहीं है। अब कल अगर फर्ज करें इसमें से कोई दो चार सौ पॉइंट मार्केट में से निकल जाते हैं तो निकल जाएं यार, पड़े भी तो है ना।
और दूसरी चीज़ ये है कि सर मैंने आपसे गुजारिश की थी कि अगर कुछ सवाल वगैरह हो तो आप व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं, लेकिन सर व्हाट्सएप पर सवाल पूछने का मकसद ये होता है कि आपको एक आध चीज़ पूछ लें। सर पूरा पूरा पोर्टफोलियो तो बड़ा मुश्किल हो जाता है ना फिर आप उसको एक्सप्लेन करना। तो ये आपसे सिर्फ गुजारिश करना थी कि यार काफ़ी सारे दोस्त अहबाब हैं, वो पूरा पूरा पोर्टफोलियो भेज देते हैं कि जी बताइए जी अब हम क्या करें। तो सर मैं पूरे पोर्टफोलियो का क्या बताऊं कि आप क्या करें, कोई एक आध सवाल पूछ लिया करें यार, चलें आपके लिए भी अच्छा हो, हमारे लिए भी थोड़ा सा बेहतर हो जाएगा। चलते हैं जी आज की कैंडल की तरफ। बहुत अच्छी कैंडल है, इसके अंदर में से कोई किसी किस्म का कीड़ा निकालने की जरूरत नहीं है। हमारी ख्वाहिश तो ये थी कि मार्केट 45,250 तक जाती और वहां से वो इसको आपको एक अपवर्ड मूव देती। अब मार्केट की 47,000 तक जो है वो वर्थ बहरहाल बनती है और बननी चाहिए। अब क्या किया जाए? किया ये जाए कि जब मार्केट 47 पे जाए तो मार्केट में से अपने पैसे इधर उधर करने की तैयारी शुरू की जाए। देखें अगर मार्केट में पैसा रख के आपने स्लीप करना है तो सर फिर आप कोई और बिजनेस कीजिए। मार्केट की बात सुने। अब देखें मार्केट ने आज आपको क्या कहा कि रखिए, सुबह बेचिए, आज भी बेचिए, प्रॉफिट टेकिंग कीजिए और जब मार्केट नीचे जाए तो बाय कीजिए। सिंपल सी तो बात है यार, इसमें कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज तो है नहीं कि जो बंदे की समझ में ना आए। बहरहाल कैंडल अच्छी है आज, इसलिए कुछ ज्यादा इस पे बात नहीं होगी। आगे चलते हैं, आरएसआई को देखते हैं कि आरएसआई क्या कहता है। आरएसआई की 50 प्लस है, पॉजिटिव हो चुका है। मैकडी को देखते हैं। मैकडी की बात करें तो अभी मैकडी ने आपको बाय की कॉल नहीं दी। <laughs> ये मैकडी मरवाएगा आज <laughs> लोगों को। <laughs> यार माजरत के साथ। अब ये देखिए मैं क्यों इंडिकेटर्स पे काम नहीं करता। आज तकरीबन 800, इसको हजार ही समझे, 1000 पॉइंट मार्केट में पड़े हैं, ठीक है ना। शेयर्स इधर से उधर हो गए हैं सारे के सारे, लेकिन इसने अभी तक बाय की कॉल जनरेट नहीं की। लो दसो बंदा हुण इत्थे की करे। जब ये तब बाय की कॉल जनरेट करेगा जब सब सूख चुका होगा। तो आ, अब ये देखिए कि इसका जो आ, क्या कहते हैं हिस्टोग्राम है आ, वो अभी स्टिल नेगेटिव है। तो सर मैं सिर्फ ये जो इंडिकेटर्स पढ़ता हूँ ना वो आप लोगों के पूरे जोर इसरार पर पढ़ता हूँ, बाकी मेरा दिल दुल कोई नहीं करता, इसलिए आप लोग देख लीजिए कि आपने कौन सा इंडिकेटर इस्तेमाल करना है। बस यार आज के लिए सिर्फ इतना ही। खुश रहे, आबाद रहें।
वो एक दिन हम लोग दो उस्ताद साहब के पास बैठे थे, तो वो आपको पता है फिर बंदे के जहन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के सवाल तो आते रहते हैं ना। ये अक्सर जब मैं कहता हूँ ना जी कि वो मैंने पूछा, वो मैंने नहीं पूछा होता बेसिकली, मैं इतना सियाना बंदा नहीं हूँ। वो बेसिकली सारे दोस्त अहबाब माशाल्लाह मुझसे बहुत ही जो है वो मैं समझता हूँ कि उस महफिल में सबसे नीचे मैं ही हूँ। तो वो पूछा गया कि जी ये जो जब किसी को कोई चीज़ देनी हो, जिस तरह हम लोग अक्सर छोटे मोटे कोई सदका खैरात या इस किस्म के मामला करते हैं, तो किसको दी जाए? तो उस्ताद साहब ने फरमाया उसको दी जाए जिसकी ज़ुबान नहीं चेहरा सवाल करता है। अल्लाह हाफिज़।